Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 10th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर नंबर 5 है, यानी कि एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए लेकर आ गए दोस्तों अलजेब्रा के पार्ट का, जिसका नाम है प्रोबेबिलिटी। एक बहुत ही ईजी एंड बहुत ही बेहतरीन एंड उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके लिए। और ये चैप्टर अगर आपने आज सीख लिया ना दोस्तों, अपने लाइफ में तो आगे बढ़ ही जाओगे एंड साथ ही में जब भी आप इलेवंथ में जब जाओगे, ट्वेल्थ में जाओगे, तो ये चैप्टर्स का पूरा का पूरा कंसेप्ट वहाँ पे यूज़ किया गया है इलेवंथ के अंदर, ठीक है। तो ये बहुत ही आपको यूज होगा। तो इसके लिए ये सब वीडियो जो है, और आज का पहला Lecture है तो आपको जस्ट एक बेसिक बताऊंगा, just introduction type, basic type कि क्या होता है हमारा प्रोबेबिलिटी, कैसे हम लोग कर सकते हैं। कोई भी एग्जाम्पल्स आज सॉल्व करके नहीं दिखाऊंगा आपको, आज सिर्फ आप बेसिक चीज सीख लो, इंट्रोडक्शन सीख लो, कंसेप्चुअल नॉलेज सीख लो, फिर जैसे हम लोग आगे का Lecture आएगा, Lecture नंबर 2 जब लेकर आऊंगा, उसमें हम लोग सीधा सीधा एग्जाम्पल्स आपको सॉल्व करके दिखाएंगे। एंड बहुत ही छोटा छोटा मतलब है तो बड़ा चैप्टर, लेकिन बहुत ही ईजी है, तो फटाफट से कवर हो जाएगा, उसमें कोई भी चिंता करने की बात नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो प्रोबेबिलिटी, तो प्रोबेबिलिटी जो चैप्टर है, इसका नाम आप देख सकते हो कि प्रोबेबिलिटी का एक मीनिंग होता है जिसको हम लोग बोलते हैं संभावना। हिंदी में अगर बात किया जाए कि किसी भी चीज का प्रोबेबिलिटी होता है, ठीक है ना, तो या चीज वो, या तो वो चीज होगा या तो वो चीज नहीं होगा। हम लोग बोलते हैं ना शायद वो होगा, तो शायद वो होगा यानी कि वो क्या होता है, प्रोबेबिलिटी है कि वो चीज हो भी सकता है, ये चीज नहीं हो सकता है। अभी इंडिया मैच जीतेगा या फिर हारेगा, ये दो चीज हो सकता है। ड्रॉ होना इज अलग चीज, वो आपका अलग चीज है, या तो कोई मैच जीतता है या तो कोई मैच हारता है। तो उसी प्रकार ये जो प्रोबेबिलिटी है आपके सिलेबस के हिसाब से हमें पढ़ना है बहुत सारी चीजें। तो सबसे पहली बात यहाँ पे मैं कुछ कंसेप्ट बताऊंगा जो कि अक्सर आपके जो क्वेश्चन फ्रेम होते हैं ना एग्जाम में, वो इसी प्रकार और इसी टाइप के प्रोबेबिलिटी के ऊपर फ्रेम होते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे पहला टाइप ऑफ प्रोबेबिलिटी बताऊंगा जो कि आपके कॉइन के ऊपर होते हैं, ठीक है ना। कॉइन्स का प्रोबेबिलिटी, कॉइन्स प्रोबेबिलिटी, ठीक है। धीरे धीरे से सब एक सभी चीज मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कॉइन का प्रोबेबिलिटी। अब कॉइन का प्रोबेबिलिटी क्या हो सकता है कि अगर मेरे पास कोई भी एक सिक्का है दोस्तों, ठीक है, तो we know that कि कोई भी जब सिक्का होता है तो सिक्के में सिर्फ दो ही पहलू आते हैं, एक तो वो होगा हेड या तो वो होगा टेल, यही दो चीज आते हैं। We know that हम बचपन से क्रिकेट खेलते आ रहे हैं, हमारा जो कल्चर है, हमारा जो नेचर है इंडियंस लोग का, वो क्रिकेट से ही शुरू होता है, क्रिकेट पे ही खत्म होता है। बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको फुटबॉल, बैडमिंटन ऐसे बहुत सारी चीज़ें पसंद होगी, लेकिन मेजोरिटी ऑफ the students आप लोग हो अगर, तो और आप लोग हमारे बचपन से अगर आप नोटिस किया होगा तो हमने क्रिकेट बहुत खेला है अपने लाइफ में। चाहे हम गली क्रिकेट की बात करें, घर पे छोटा सा बॉल प्लास्टिक का बना के खेलते हैं, टेरेस पे खेलते हैं, हर चीज़ में खेलते हैं, लेकिन हमने खेला जरूर है। तो क्रिकेट मैच के टाइम हम टॉस जरूर करते हैं दोस्तों, एंड टॉस जब भी होता है तो दो ही चीज़ आते हैं सिक्के में, या तो वो होगा हेड या तो वो होगा टेल। यानी कि जो प्रोबेबिलिटी होगा कोई भी चीज का प्रोबेबिलिटी, अगर मैं प्रोबेबिलिटी को पी से डिनोट करूं, ठीक है, तो probability of coin of getting head and tail कितना हो जाएगा दोस्तों? प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा, या तो वो हेड आएगा एच से डिनोट करेंगे, या तो वो टेल आएगा टी से इसको डिनोट करेंगे, और इस प्रकार इसको लिखते हैं। ये करली ब्रैकेट इस्तेमाल होता है, आप लोग को अभी से मैं बता दे रहा हूं, करली ब्रैकेट का इस्तेमाल होता है इसको रिप्रेजेंट करने के लिए। अगर आपको पूछेगा कि what is the probability of a coin when is when it is toss, मतलब एक कॉइन टॉस होगा, सिर्फ एक कॉइन, ठीक है ना, वन कॉइन, एक कॉइन अगर टॉस होता है तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा, तो आप बोलोगे कि प्रोबेबिलिटी इसका होगा या तो वो हेड आएगा या तो टेल आएगा। लेकिन अगर मैं आपको पूछूं दोस्तों कि अगर मैं बोलूं दो कॉइन टॉस होता है, ठीक है ना, दो कॉइन अगर साथ में टॉस होता है, दो मेरे पास एक कॉइन यहाँ पे एक कॉइन यहाँ पे, दोनों को मैंने साथ में टॉस किया, तो दोस्तों आप इमेजिन करके बताओ कि क्या आ सकता है। या तो वो दोनों के दोनों कॉइन पे हेड आएगा, या तो दोनों के दोनों कॉइन पे टेल आएगा, या तो एक पे हेड आएगा या तो एक पे टेल आएगा, या तो इस पे हेड आएगा या तो इस पे टेल आएगा, यानी कि चार टाइप के प्रोबेबिलिटी आएंगे। तो इस पे हमारा प्रोबेबिलिटी कितना था, नंबर ऑफ जो प्रोबेबिलिटी था हमारा, नंबर ऑफ प्रोबेबिलिटी को इस तरह से डिनोट करते हैं एन, यानी कि नंबर ऑफ पी, पी मतलब प्रोबेबिलिटी। तो नंबर ऑफ प्रोबेबिलिटी यहाँ पे सिर्फ दो था, या तो वो हेड आएगा या तो टेल आएगा, यानी कि कितने प्रोबेबिलिटी है उसके दो ही संभावना है, या तो हेड या तो टेल। लेकिन अगर दो कॉइन टॉस हो रहे हैं तो मेरा जो प्रोबेबिलिटी बनेगा वो या तो हो सकता है हेड और हेड, दोनों पे हेड हेड आए, या तो दोनों पे सॉरी ऑफ करना पड़ेगा, एक मिनट रुक जाओ, यस हाँ, तो या तो क्या बोला मैंने, या तो हेड हेड आएंगे, या तो एक पे हेड आएगा एक पे टेल आएगा, या तो पहले वाले पे टेल आएगा दूसरे वाले पे हेड आएगा, ठीक है, पहले वाले पे टेल दूसरे वाले पे हेड, या तो लास्ट में दोनों के दोनों पे टेल आएंगे। ये टोटल कितने होंगे यहाँ पे, या तो दोनों पे हेड आया, या तो पहले वाले पे हेड दूसरे वाले पे टेल, या तो पहले पे टेल दूसरे पे हेड, या तो दोनों पे ही टेल आएंगे। ये हमारे प्रोबेबिलिटी हुआ जब दो कॉइन उड़ते हैं। तो इसका प्रोबेबिलिटी कितना हो जाएगा, number of P will be equal to four, यानी कि चार संभावना हो सकती है, चार प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि अगर दो कॉइन साथ में उड़ते हैं तो। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको क्लियर हो गया होगा। अब एक और चीज यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर मैं तीन कॉइन साथ में उड़ा, जो कि अक्सर आपको एग्जाम में पूछा भी जाता है कभी कभी, ठीक है ना, और ये सब चीज मैं अभी जानबूझ के क्यों बता रहा हूं, क्योंकि आपको स्टार्टिंग से ही अगर ये कंसेप्ट क्लियर हो गया ना, प्रोबेबिलिटी वाला जो मेन कंसेप्ट होता है, तो आपको जितने भी एग्जाम्पल्स है ना सब चिंदी लगेंगे, सब ईजी लगेंगे, क्योंकि इतना ईजी चैप्टर ही है ये देखा जाए तो। और टेंथ स्टैंडर्ड की बोर्ड के हिसाब से बात करूं तो it is one of the most important chapter, जिससे आप मार्क्स स्कोर कर सकते हो और अपना अच्छा मार्क्स निकाल सकते हो, परसेंटेज बढ़ा सकते हो। इसके लिए सब लोग ये जो चैप्टर है इसको अच्छे से पढ़ के जाते हैं, ठीक है। तो तीन कॉइन अगर मैं उछालूं तो क्या आ सकता है प्रोबेबिलिटी, आप सोचो, या तो तीनों पे हेड आएगा, हेड हेड हेड, ठीक है, या तो पहले वाले पे हेड आएगा, दूसरे वाले पे टेल आएगा, तीसरे वाले पे टेल आएगा, ये हो सकता है। या तो पहले वाले पे हेड आया, दूसरे वाले पे भी हेड आया, तीसरे वाले पे टेल आ सकता है, ठीक है। देखो ध्यान से देखो, मैं बताने की क्या कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। या तो क्या आ सकता है हमारा, पहले वाले पे टेल आ सकता है, दूसरे वाले पे हेड, तीसरे वाले पे हेड आ सकता है, या तो पहले वाले पे टेल आ सकता है, दूसरे वाले पे हेड आ सकता है, तीसरे वाले पे टेल आ सकता है, ठीक है। अब एक और चीज क्या हो सकता है, तीनों हेड हो गया, पहला हेड दूसरा दोनों टेल, पहला हेड दो head tail, tail head head tail head tail. अब यहाँ पे एक और चीज हो सकता है कि पहले वाले पे हेड आएगा लेकिन दूसरे वाले पे टेल आया, लेकिन तीसरे वाले पे फिर से हेड आएगा, ये भी हो सकता है, ठीक है ना। One two three four five six. और क्या हो सकता है दोस्तों कि पहले दोनों जो है स्टार्टिंग में टेल आ जाए और बाद में हेड आए, ये हो सकता है। एंड एक लास्ट क्या हो सकता है कि तीनों पे टेल आ जाए, तीनों के तीनों पे क्या आ जाए, टेल आ जाए। तो आपने देखा कि यही प्रोबेबिलिटी हो सकती है ना, और इससे अलावा कुछ हो ही नहीं सकती। या तो तीनों पे हेड आएगा या तो तीनों पे टेल आएगा, या तो पहले कॉइन पे हेड आएगा बाकी टेल आएंगे, या तो पहले कॉइन पे टेल आएगा बाकी के हेड आएंगे, ये हो सकता है। या तो पहले दो पे टेल आएंगे, ठीक है, दिख रहा होगा, ठीक है, पहले दो पे टेल आएंगे बाद में हेड आएगा, या तो पहले दो पे हेड आएंगे फिर टेल आएगा, ये हो सकता है। एंड या तो ये हो सकता है कि पहले टेल बीच में हेड फिर टेल आए, या तो पहले हेड ठीक है, पहले हेड, बीच में टेल और वापस से हेड आए। तो ये टोटल आठ प्रोबेबिलिटी है, इसके अलावा और प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती। यानी कि जब तीन कॉइन साथ में उछलता है, और ये आपको याद करना है दोस्तों, ये मैं आपको बता रहा हूं, ये मैं आपको कंसेप्ट समझा रहा हूं, लेकिन साथ में आपको मेमोराइज भी करना है। एक कॉइन उड़ता है तो संभावना सिर्फ दो ही हो सकता है, वो भी हेड और टेल का। दो कॉइन उड़ता है तो head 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 tail tail head tail tail हो सकता है, चार का प्रोबेबिलिटी हो सकता है, चार संभावना हो सकता है। तीन कॉइन जब साथ में उड़ता है, जो कि आखिरी टाइप है, इसके बाद नहीं पूछूंगा आपको कि चार कॉइन उड़ता है तो क्या होता है, क्योंकि उसके ऊपर आज तक क्वेश्चन बना ही नहीं है कोई एग्जाम में। लेकिन ये बोर्ड में मैंने जहां तक नोटिस किया और हमारे टाइम से जब हम लोग पढ़ते आ रहे तब से देखा गया कि तीन कॉइन के ऊपर अक्सर सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये तीन कॉइन का प्रोबेबिलिटी यही हो सकता है। और नंबर अगर मैं कैलकुलेट करूं कि कितना नंबर हो सकता है प्रोबेबिलिटी का, तो आठ हो सकता है। जब भी तीन कॉइन उड़ेंगे तो प्रोबेबिलिटी आठ संभावना है कि आठ टाइप में आ सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा किसका बात, कॉइन्स के प्रोबेबिलिटी का बात, ठीक है। अब बात कर लेंगे हम लोग डाइस के प्रोबेबिलिटी का। डाइस मतलब क्या होता है, पासा। लूडो खेलते हैं, लूडो तो लूडो खेलते हैं हम लोग गोटी फेंकते हैं, तो वैसे ही अगर पासा फेंकते हैं तो क्या उसका संभावना आ सकता है। और ये चीज संभावना आप सीख लोगे ना तो आप लूडो जरूर जीत जाओगे। जस्ट किडिंग दोस्तों, ऐसा कुछ होता नहीं है कि आप संभावना सीख जाओगे तो लूडो जीत जाओगे, लेकिन आपको आइडिया मिल जाएगा कि कैसे प्रोबेबिलिटी काम करता है, क्योंकि हर चीज में एक प्रोबेबिलिटी होती है, ट्रू और फॉल्स। इसमें भी क्या है प्रोबेबिलिटी, या तो वो ट्रू होगा या तो फॉल्स होगा, करेक्ट इनकरेक्ट, इसमें भी वही चीज है, ठीक है। मैच जीतेंगे हारेंगे उसमें भी प्रोबेबिलिटी है, पास होंगे फेल होंगे इसमें भी प्रोबेबिलिटी है। तो हर चीज में प्रोबेबिलिटी होती है दुनिया में। आप सोच सकते हो कि हर चीज में या तो अमीर बनोगे या तो बहुत गरीब बनोगे, <laughs> ठीक है। तो ये तो अलग चीज़ है, जाने दो। तो ये सब चीज़ है। और मैं क्या बताने की कोशिश करता, हाँ पहला हो गया हमारा कॉइन्स का प्रोबेबिलिटी। अब दूसरा मैं बता रहा हूँ डाइस का प्रोबेबिलिटी। डाइस का मतलब होता है दोस्तों, डाइस का मतलब क्या होता है, जो आपका पासा होता है ना, पासा जो आप लोग गोटी खेलते हो, I mean to say ludo खेलते हो, उसमें जो यूज होता है ना गोटी, that is known as the dice. अब इसका प्रोबेबिलिटी क्या हो सकता है, तो इसमें सिर्फ दो प्रोबेबिलिटी हो सकते हैं, या तो एक डाइस जो है उड़ाया जाए, वन डाइस टॉस, ठीक है ना, टॉस किया या फिर उड़ाया जाए, तो वन डाइस का जो प्रोबेबिलिटी आएगा वो किस प्रकार आएगा आप देखोगे अगर, तो एक डाइस का प्रोबेबिलिटी ये हो सकता है कि या तो एक आ जाए, या तो एक आ जाए, या तो दो आ जाएगा, या तो तीन आ जाएगा, या तो चार आ जाएगा, या तो पांच आ जाएगा, या तो छह आ जाएगा, क्योंकि छह नंबर ही होते हैं। कोई भी आप डाइस देख लो उसमें वन से लेकर छह नंबर लिखे रहते हैं। तो या तो one two three four five six, ये इसमें छह में से कौन सा भी आ सकता है, यानी कि जो नंबर ऑफ प्रोबेबिलिटी का चांसेस है वो छह बार है। आपका संभावना कितना है, छह बार है कि आप गोटी अगर फेंक रहे हो तो आप बोल नहीं सकते कि दो ही आएगा, क्योंकि एक से लेकर छह कुछ भी नंबर आ सकते हैं। तो हमारा प्रोबेबिलिटी क्या हो गया इसके लिए, छह हो गया। और एक बात कर लेते हैं, ये तो हो गया हमारा कि एक डाइस टॉस होता है। अगर मैं बोलूं कि दो डाइस साथ में आप टॉस करते हो, यानी कि दो गोटी, कभी कभी होता है ना हम लूडो में दो दो गोटी साथ में लेते हैं, तो अगर दो डाइस टॉस करते हैं हम लोग तो क्या उसका प्रोबेबिलिटी आएगा, ये हम लोग कैलकुलेट करते हैं, डिस्कस करते हैं। तो या तो दोनों को मैं अगर साथ में इमेजिन करो, इमेजिनेशन लगेगा आपका कि दोनों गोटी मेरे पास है और दोनों गोटी को मैंने साथ में डाला, तो यह हो सकता है कि वन और वन आ जाए साथ में, समझ में आ रहा है, मैं कॉमा डाल के लिख रहा हूं, या तो आ जाए वन और वन, या तो आ जाए वन और टू, या तो आ जाए वन और थ्री, या तो आ जाए वन और फोर, या तो आ जाए वन और फाइव, या तो आ जाए वन और सिक्स, यानी कि एक गोटी में एक ही आ रहा है, बाकी में चेंज होता रह रहा है, तो ये हो सकता है। बाद में आप देखोगे, ध्यान से आप देखोगे, इसको थोड़ा बड़ा बना लेते हैं, ठीक है, ध्यान से देखो, बहुत बड़ा होने वाला है ये चीज, ठीक है। आप देखोगे तो समझ में आ जाएगा आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। या तो वन के फॉर्म में आ जाएगा सब लोग, या तो टू के फॉर्म में टू वन टू टू, ठीक है, फिर two three two four two five two six, ये हो सकता है। फिर three one three two three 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 four three five three six हो सकता है, करेक्ट है। फिर four one four two four three four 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 five four six हो सकता है, ठीक है ना। फिर या तो पांच आ सकता है पहले वाले में, दूसरे वाले में एक आ सकता है, five one five two five three five four five five and five six आ सकता है, ठीक है, ये आ सकता है, करेक्ट है। And last but not the least, पहले वाले में भी छह आए, दूसरे वाले में एक आए, फिर six two six three six four and six five and six six, यानी कि टोटल आप कंसीडर करोगे और इसको काउंट करो जरा एक बार, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, six multiply by six is thirty six, यानी कि आपका जो नंबर ऑफ प्रोबेबिलिटी जो आएगा इस केस में वो कितना आएगा, छत्तीस बार आएगा। यानी कि अगर दो गोटी आप साथ में फेंकोगे तो आपका जो संभावना है नंबर आने का वो छत्तीस बार है, यानी कि छत्तीस बार में छत्तीस ऑप्शंस में से कौन सा भी आ सकता है। ये छत्तीस ऑप्शन है, या तो एक एक आएगा, या तो एक दो आएगा, या तो दो एक दो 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 तीन, ऐसे करते करते इतने सारे ऑप्शंस है, यानी कि thirty six probability is there when two coins या फिर टू सॉरी कॉइन्स नहीं टू डाइस, टू दो गोटियां जो है अगर साथ में हम लोग उसको लेते हैं तो। क्लियर है दोस्तों? तो यही था हमारा आज का डाइस का प्रोबेबिलिटी का मैंने जो बताया आपको, एक कॉइन टॉस किया एंड दूसरा कॉइन दूसरा डाइस को टॉस किया तो ये हो गया, करेक्ट है। अब तीसरा एक चीज यहाँ पे बताऊंगा, ये तो मैंने आपको बता दिया, पहला कॉइन का बता दिया, दोनों कॉइन, एक कॉइन दो कॉइन तीन कॉइन कैसे उड़ाएंगे, फिर हमने डाइस का भी बता दिया। एक और चीज यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा, लेकिन ये एग्जाम में पूछता बिल्कुल, मतलब ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं पूछता है, बहुत ही रेयर चांसेस है, पूछ लेगा तो ठीक है, नहीं भी पूछा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप अगर ये चीज पता रहेगा ना तो आपको आज का जो कंसेप्ट जो मैंने आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, एक आखिरी कंसेप्ट है वो सीख लो, फिर पूरा चैप्टर आपके लिए इजी हो जाएगा। फिर हम लोग अगले लेक्चर से प्रैक्टिस सेट भी सॉल्व कराएंगे आपके लिए, ठीक है। तो और एक चीज समझ लो कि अगर ना आपको पता है पत्ते खेलते हैं, पत्ते को हम लोग क्या बोलते हैं, कार्ड्स, ठीक है। तो अगर हम लोग कार्ड्स का प्रोबेबिलिटी की बात करें, कार्ड्स प्रोबेबिलिटी, ठीक है, तो हमें एक चीज पता है दोस्तों, कार्ड्स के प्रोबेबिलिटी में टोटल कार्ड हमारे पास होते हैं बावन card, fifty two cards are there, total fifty two cards होते हैं। और इसमें से बात करें कि थर्टीन कार्ड्स जो होते हैं वो हार्ट होते हैं, तेरह कार्ड जो होते हैं हार्ट होते हैं। तेरह कार्ड क्या होते हैं दोस्तों, अगर हम बात करें तेरह कार्ड होते हैं डायमंड, ठीक है, थर्टीन डायमंड होते हैं। फिर थर्टीन जो होता है वो स्पेड होता है, और फिर अगला थर्टीन जो होता है वो होता है आपका आ, कितना हो गया, हार्ट, डायमंड, स्पेड, और चौथा जो होता है दोस्तों वो होता है क्लब कार्ड, ठीक है ना, क्लब होता है। अब इसका शेप कैसे पता है आपको, हार्ट आपका दिल होता है, इस प्रकार ऐसा कुछ दिल होता है, डायमंड आपका ये वाला होता है, आपने कार्ड खेला होगा, नहीं देखा होगा तो आज देख लो। स्पेड मतलब क्या होता है आपका, ये जो उल्टा पान जिसको हम लोग बोलते हैं ना, ठीक है, तो स्पेड हम लोग उसको बोलते हैं उल्टा पान को, यानी कि इस तरह से कुछ शेप होता है, मैं आप बताने की कोशिश करूंगा, इस तरह से कुछ शेप रहता है इसका, ठीक है। और एक क्लब जो होता है वो पेड़ होता है, ठीक है ना, चिड़ी बोलते हैं उसको, ऐसा पेड़ होता है, ऐसा कुछ तो शेप होता है चिड़ी का, आपने देखा होगा दोस्तों। तो ये टाइप के कार्ड्स है। अब मुझे एक बात बताओ कि अगर हम लोग पत्ते खेलते, पिस्सी करते, जब भी उसको कार्ड्स को फेंटेंगे, मिक्स करेंगे, तो मुझे बताओ इसका प्रोबेबिलिटी कितना होगा, क्योंकि हर एक का कार्ड कितना है, तेरह है, तो उसका प्रोबेबिलिटी कितना हो जाएगा, चार, यानी कि हर चौथे चौथे बार में हमारा एक कार्ड जो निकलेगा वो हमारा सेम आएगा। तो यहाँ पे हमारा प्रोबेबिलिटी जो बनता है यहाँ पे फोर का बनता है। तो वही यहाँ पे बताऊंगा, क्योंकि तेरह तेरह कार्ड है तो थर्टीन मेरा प्रोबेबिलिटी हो गया कि तेरह कार्ड एक जैसे निकलेंगे, बाकी के तेरह कार्ड एक जैसे, बाकी के तेरह कार्ड एक जैसे, बाकी के तेरह कार्ड एक जैसे, प्रोबेबिलिटी कितना हो गया फोर का। तो ये आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये चीज भी आपको क्लियर होगा। और ये ज्यादा एग्जाम में पूछता नहीं है, बस आपको ध्यान में रखना है कि अगर आ गया बाई चांस तो आप लोग ये चीज का भी प्रोबेबिलिटी जो है बता सकते हो। क्लियर है? तो आज के लिए इतना ही था दोस्तों, जिसमें आपको मुझे कंसेप्चुअल नॉलेज बस प्रोवाइड करना था आपको, एंड बहुत सारी चीज ऐसे बतानी थी जो आपको शायद पता नहीं होगी प्रोबेबिलिटी के बारे में। तो उम्मीद करता हूं कि regarding coins, regarding dice and regarding spade, या स्पेड नहीं क्या बोलते हैं, कार्ड्स बोलते हैं, तो ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, जल्द हाजिर होंगे आपके सामने एक और लेक्चर लेके जिसमें हम आपको क्वेश्चंस सॉल्व कराएंगे, एग्जाम्पल सॉल्व कराएंगे और बहुत ही मजा आएगा करने में। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा है हमारा आज का Lecture video, एक नया चैप्टर आपके लिए जो शुरुआत किया, इसका कंसेप्चुअल नॉलेज देने की कोशिश की, तो कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताना है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट Lecture video था और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.